वर्धा जिले में पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा पुलिसकर्मियों पर किए जा रहे अन्याय को लेकर अब आधार महिला शक्ति संस्था की अध्यक्ष सुनीता तड़स ने आवाज उठाई, जिसकी खबर महाराष्ट्र टीवी 24 ने प्रसारित की, जिसके तुरंत बाद खबर का बड़ा असर देखने को मिला और तत्काल वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों ने पुलिस कर्मचारी पराग आत्राम को ज्वाइन कर लिया। निष्पक्ष और निडर ये स्लोगन है महाराष्ट्र टीवी 24 का, जो जनहित के मुद्दों को आपके समक्ष लाकर सोए प्रशासन के अधिकारियों को जगाने का प्रयास करता है। यही कारण है कि दिन ब दिन महाराष्ट्र टीवी 24 की खबर का असर होता दिखाई दे रहा है।
सर, जब से हमारे वर्धा जिले में एसपी नूरुल हसन साहब आए हैं, तब से हमने देखा है कि तेईस से छब्बीस लोगों को उन्होंने मुख्यालय अटैच किया है और कई लोगों को, सोलह लोगों को उन्होंने सस्पेंड किया है और बहुत से लोगों को इंक्रीमेंट भी खाए हैं उन लोगों ने। लेकिन सर, मैं यहाँ पे एक ऐसी केस लेके आई हूँ कि एक हमारे जो सिपाही है उनकी डायरेक्ट उन्होंने ज़िले के बाहर, मतलब आसपास भी नहीं, ज़िले के बाहर नासिक में बदली की है और उसके थ्रू मैं यहाँ पे आई हूँ और ऐसे बहुत से सिपाही की उन्होंने इंक्रीमेंट या बहुत से अत्याचार चालू की है। और पहले तो हमारे वर्धा में ऐसा था कि वर्धा में क्या चल रहा है तो एसपी मतलब नूरुल हसन जी चल रहे, और अब ऐसा चल रहा है कि एसपी हटाओ वर्धा बचाओ। हमारा वर्धा जो है वो शांति का प्रतीक है, क्योंकि वहाँ पे गांधी जी की बहुत सी यादें हैं और गांधी जी का जिला माना जाता है उनको। तो और यहाँ पे जो हमारे पराग आत्राम जी है सिपाही, और उनके उनकी जो बदली की थी नासिक में बदली की थी। सर, मैंने ये पहले ही बताया था कि जब हसन जी आए हैं तब यही चल रहा था कि वर्धा में क्या चल रहा है तो हसन जी चल रहे हैं। सब आते हैं स्टार्टिंग में, सब हीरोगिरी दिखाते हैं और बाद में तो सब चल रहा है। अभी तो सभी चल रहा है, गांजा, दारू, ये सब चल रहा है और बहुत से ऐसे अनैतिक व्यवहार है जो चल ही रहे हैं और इसके प्रूफ भी है मेरे पास। और यहाँ पे मैं जिस चीज़ के लिए आई हूँ, ये पराग आत्राम सिपाही है, इनकी जो बदली की है, उन उनका उन पे ये आरोप है कि उन्होंने वरिष्ठ लोगों के कहना नहीं माना, आदेश नहीं माने। लेकिन कोई वरिष्ठ नेता टोंडी मुंह से बोले हुए आदेश नहीं देते ना, लेखी लेखी कहीं ना कहीं लेखी रहता है, उनका नियम से चलता है डिपार्टमेंट। और ऐसे नहीं है ना कि आप आओ और जाओ। उन्होंने ये तो हमें भी नहीं पता, लेकिन हमारे जो उन्होंने बोला था कि नासिक में बदली की गई है, तो उनको बुलाया भी नहीं, उनको कुछ बताया भी नहीं, डायरेक्ट ऑर्डर देने की कोशिश की, लेकिन वो जब ऑर्डर दी थी तब उसके पहले ही दो दिन पहले ही वो मेडिकल लीव पे थे, क्योंकि उनका परेड करते करते उनके चेस्ट में तकलीफ होने चालू हुई, तो हमने मतलब कुछ लोगों ने उनको हॉस्पिटल एडमिट किया था, तो डॉक्टर ने उनको रेस्ट करने के लिए बुलाया बोला था। फिर उसके दिन दो दिन बाद उनकी बदली कर दी नासिक में और बोले कि वरिष्ठ नेता का कहना नहीं माना, वरिष्ठ डिपार्टमेंट लोगों के कहना नहीं माना। तो आप बताइए, जब इंसान लीव पे रहता है तो आप किस चीज़ का ऑर्डर दे रहे हैं और किस थ्रू दे रहे हैं? ये हमने पूछा था एसपी सर को, तो सर बोले कि ऊपर से। मुझे बताइए कि जब नीचे से ही आप कुछ ना कुछ लिख के भेजेंगे तो ऊपर लोगों को कैसे क्या पता होगा, इनका ही कुछ चल रहा होगा ना। और हम वो पराग आत्राम जी ने मैट में केस भी डाली थी और केस के रिजल्ट आए हैं कि उनको ज्वाइन किया जाए, वो स्टे आ गया और ज्वाइन किया जाए, जहाँ पे है वहाँ पे ज्वाइन किया जाए।
यानी वर्धा में ही ज्वाइन करने के आदेश दिए।
हाँ, वर्धा में ही ज्वाइन करने को बोला था, लेकिन अब ये कोर्ट के आदेश आने के बाद वो कोर्ट के आदेश का नूरुल हसन जी उल्लंघन कर रहे हैं। अब बोल रहे हैं कि हम हाई कोर्ट में डाल रहे हैं, मतलब डाले नहीं अभी तक, हाई कोर्ट में केस डाल रहे हैं, उसके बाद में देखेंगे हम, उस पे बाद में रिजल्ट जो आएगा तब हम अगर रिजल्ट पॉजिटिव आता है तो हम कर लेंगे, निगेटिव आता है तो उनको नहीं करेंगे। तो अब इस इस परिस्थिति में वो सिपाही जो है पराग आत्राम जी वो कहाँ जाएंगे? अब ऐसी परिस्थिति हुई है कि कोर्ट में से रिजल्ट आए हैं तो नासिक तो कैंसिल हो गया। अब हमने पूछा एसपी सर को तो सर बोले कि वर्धा में है ही नहीं वो, तो और उनका पेमेंट भी बंद है। अब ये सालों साल कोर्ट का तो आपको भी पता है, ये सालों साल चलता ही है, तब तक ये बेरोजगार रहेगा। और इनकी परिस्थिति, इनकी जो घर की परिस्थिति है आप जाके देखिए, इनके पप्पा का एक्सीडेंट हुआ था तो डेढ़ महीना आईसीयू में थे और घर उनको ही चलाना पड़ता है, तो इस परिस्थिति में वो सिपाही कहाँ जाएंगे? वो बोल रहे हैं कि ऊपर से प्रेशर है, अब प्रेशर कौन सा है पता नहीं है। और यहाँ पे जो लिखे हुए हैं कि ये हमारा सुनता नहीं है, ये ड्यूटी पे आते नहीं है, ये सब ये सिलक कारण है और इस कारण से तो जिला बदली तो नहीं हो सकती है। हाँ, ये तो हो सकता है राजकीय दबाव भी हो सकता है, पर कारण क्या है ये हमको नहीं पता अभी तक। हाँ, नहीं पड़ रहा है क्योंकि वो मतलब उनको जो सपोर्ट है वो बहुत से लोग, अभी देखो ना, दो दिन पहले गडकरी साहब ने बोला है कि नूरुल हसन जैसे व्यक्ति कोई है ही नहीं, वो दारू बंद करते, सब अत्याचार बंद करते। लेकिन मेरा कहना है ये सब स्टार्टिंग का दिखावा रहता है, बाद में तो अपने जात पे ही आते और वहाँ पे ना जातिवाद भी चल रही है। देखिए, वहाँ पे चौबीस से छब्बीस लोगों को इन्होंने मुख्यालय अटैच किया है और कुछ लोगों को सस्पेंड भी किया है। तो आप थोड़ा माहिती निकाल के देखिए कि इनमें से एक भी मुसलमान व्यक्ति है क्या, और जो मुस्लिम व्यक्ति है वो जो है बड़े-बड़े पोस्ट पे इन्होंने उनको रुजू किया है। तो आप देखिए, इसको जातिवाद नहीं बोलेंगे तो क्या बोलेंगे। और बिना कारण के उनको नोटिस नहीं, इनको चंबल में बुलाया नहीं, इनका क्या कहना है ये माना नहीं, कुछ नहीं, और सिपाहियों का अर्ज नहीं है, कुछ नहीं, अपने ही मन से इनको मुख्यालय इंक्रीमेंट खाई, मुख्यालय अटैच किया, और बहुत से कारण है। ये सब नूरुल हसन जी वहाँ पे कर रहे हैं, मतलब सीधा सीधा अपनी मनमानी कर रहे हैं नूरुल हसन जी। ये सब तो मुंह से बताया, लिखी तो कुछ है नहीं, बस यही कि अधिकारियों की बात सुनते नहीं है, बराबर ड्यूटी पे आते नहीं हैं। और जब आरवी में रहने के बावजूद अगर आरवी में ड्यूटी कर रहे हो और 12 बजे आप मुख्यालय में ज्वाइन करने को बोल रहे हो और वो भी मुंह से बोल रहे हैं, टोंडी बोल रहे हैं, तो ऐसे थोड़ी ना होता है। अब वही बताएगी कि मतलब कारण क्या है, इसके पीछे हाथ किसका है और कारण क्या है। उनको तो न्याय दिलाना भी है, लेकिन उनके साथ साथ जो बाकी के भी सिपाही लोग हैं, डिपार्टमेंट के लोग हैं, जिन पे अत्याचार किया है, हो रहा है, उनको भी न्याय देने का मैंने आज ठान ही लिया है। बिल्कुल जो जो इसमें है और जो जो अत्याचार कर रहे हैं और अपने पोस्ट का गलत फ़ायदा उठा रहे हैं, उनके सबके खिलाफ मैं आवाज़ उठाऊंगी।
maharashtra tv 24 के लिए ब्यूरो रिपोर्ट, Nagpur.